नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आए हैं। आज हम tulip pant बनाएंगे। tulip pant है जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है। आप इसे वेस्टर्न के साथ, नॉर्मल कुर्ते के साथ, फ्रॉक के साथ पहन सकते हैं। नॉर्मल शॉर्ट टॉप के साथ भी पहनेंगे तो ये बहुत सुंदर लगती है। तो यहाँ पे अरफा है मेरी सब्सक्राइबर, उन्होंने बड़े दिन से बोला है मुझे वीडियो बनाने के लिए, तो उनकी रिक्वेस्ट पे ये वीडियो बनने जा रहा है।
तो यहाँ पे हमने ये फैब्रिक लिया है। ये जो फैब्रिक है मेरे पास 44 इंच पने का फैब्रिक है। अगर आप यहाँ पे 20 इंच हिप तक का घेरा बनाना चाहते हो तो ये जो फैब्रिक है बिल्कुल सफिशिएंट रहेगा। अगर बहुत ही हेल्दी लोग हैं तो उनके लिए आपने बड़े घेरे वाला यानी कि बड़े पने वाला कपड़ा लेना है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, अब इसको फोल्ड करेंगे कपड़े को। ये मेरे पास यहाँ पे ढाई मीटर कपड़ा है, आप सवा दो से ढाई मीटर कपड़ा ले लीजिए, उसमें ये पैंट हमारी इजीली बन जाती है। अगर आपके पास दो मीटर कपड़ा है पीस में तो भी बन जाएगी। तो यहाँ पे हमने इसको फोल्ड कर लिया है डबल में। ये देखिए इस तरह मैंने इसको डबल में फोल्ड कर लिया है। कन्नी से कन्नी मिलाते हुए ये हमारी बंद वाली साइड है और ये हमारी खुले वाली साइड है। इस तरह हमने चौड़े अर्ज में इसको फोल्ड किया है। तो ये इस तरह रखेंगे, ये हमारी खुले वाली साइड है इस साइड में। तो अब हमने इसको फोल्ड करना है। तो फोल्ड करने का तरीका आप देख लीजिए। इसको हमने यहाँ पे एक उंगली इस तरह रख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको फिंगर को रखेंगे और इस कपड़े को इस तरह फोल्ड करेंगे। ऐसे हमने इसको फोल्ड करना है। तो देखिए इसको हमने इस तरह फोल्ड कर दिया है। ये इस तरह तकरीबन इसका जो चौड़ाई है वो हमने ऐसे रखी है, यानी कि हाफ में इसको फोल्ड कर दिया है। अब ये जो हमारा कॉर्नर है वो यहाँ पे रहा है और ऊपर की तरफ से आपको दिखा देती हूँ कितना हमने चौड़ा फोल्ड किया है। तो ये जो ऊपर का हिस्सा है तकरीबन तकरीबन हमारा पंद्रह इंच के करीब ये फोल्ड में है। यही लोगों का प्रॉब्लम होता है कि हमने फोल्ड कितना करना है, वो मैं आपको बाद में भी समझा दूंगी बीच में। अब हम क्या करेंगे कि इस साइड को कपड़े को भी फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पे हाथ रखते हुए, ऐसे हाथ रखते हुए इसको भी फोल्ड कर लेंगे और यहाँ का जो गैप है वो दो से ढाई इंच हमारा होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा कपड़ा है वो ढाई से तीन इंच हम रख देंगे और यहाँ पे देख सकते हैं आप ये जो कपड़ा है इतना कम है, तकरीबन से तकरीबन छः से सात इंच कपड़ा यहाँ पे कम रहेगा। इस तरह फोल्ड करने के बाद अब मार्किंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ढाई से तीन इंच कम है हमारा कपड़ा, ये आप देख सकते हैं, और ऊपर की तरफ ये हमारा इस तरह छः से सात इंच कम है। तो यहाँ पे अब जो लंबाई लगानी है वो आप देखिए।
तो यहाँ पे जो मेरी नॉर्मल salwar है वो 37 इंच के करीब रेडी होती है। तो इस पे हम निशान लगाएंगे। तो ये कॉर्नर से हमने इस तरह इंच टेप को रखना है। इंच टेप रखते हुए हम ऊपर की तरफ इसमें 38 का निशान लगा देते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे एक इंच बढ़ा के ले लिया है।
थर्टी एट इंच का एक निशान यहाँ पे लगा दिया है तो यहाँ पे इसके ऊपर मार्किंग हमने कर दी है। तो अब हम इसके घेरे को नापेंगे तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, एक निशान और लगा रही हूँ एक इंच डाउन का। तो वो हमने क्यों लगाया है, क्योंकि ये salwar थोड़ी सी एंकल लेंथ चलती है। अगर आप थोड़ा एंकल लेंथ पहनना चाहते हैं तो एक इंच कम कर दीजिए, अदरवाइज़ आप अगर पूरी लेंथ चाहते हैं तो आप उसी निशान पे कट करें। तो नीचे की तरफ से इंच टेप को रखते हुए इस तरह हमने पूरा थर्टी एट पे ही निशान इस तरह थर्टी सेवन पे सॉरी लगा देना है। मैं इसको थोड़ा एंकल लेंथ बना रही हूँ तो मैंने एक इंच इसको कम कर दिया है। अगर आप फुल लेंथ बनाना चाहते हैं तो इसको पूरा रखिएगा जितनी आपकी salwar लंबी है। तो यहाँ पे हमने इसको इस तरह निशान लगा दिया है। अब निशान लगा के हल्की सी गोलाई आ गई है। अब इसकी हमने करनी है कटिंग। ऊपर का कपड़ा जो बच गया है उसमें से हमारी बेल्ट जाएगी और नीचे के कपड़े में हम ये बेल्ट ये रेडी कर लेंगे पैंट। यहाँ पे ढाई इंच का हमने क्रॉच एरिया का निशान लगा दिया है और उधर की तरफ हमारा ये जो खुद बंद वाली साइड है वो उधर रहेगी, ये खुले वाली साइड हमने क्रॉच एरिया लगाना है। यहाँ पे साढ़े तेरह इंच मैंने क्रॉच एरिया का निशान लगाया है और ढाई इंच ही मैं नीचे की तरफ लगा देती हूँ। इस तरह हम ढाई इंच की गोलाई डाल के ये हमारा क्रॉच एरिया निकल जाएगा। इस तरह हमने इसमें क्रॉच एरिया बंद वाली साइड में निकालना है, जिस साइड हमारी एक साइड ओपन है, जिस साइड से हमने मार्किंग की है लंबाई की। तो ये आपने हर चीज़ ध्यान से देखनी है क्योंकि अगर एक भी चीज़ मिस हो जाती है तो आपकी कटिंग गलत हो सकती है। तो अब हम ऊपर से भी इसको कट कर देंगे और मैंने हर चीज़ बिल्कुल क्लियर इसमें बताई है, आप एक भी चीज़ को मिस मत कीजिएगा। तो इसको मैं पहले कर देती हूँ कटिंग ऊपर से और नीचे के हिस्से में भी आपने शेप देनी है, वो आप ध्यान से देखिएगा। तो ये हमारा यहाँ पे क्रॉच एरिया निकल गया है। ये tulip pant हम फ्रॉक के साथ पहनते हैं तो बहुत ही सुंदर लगती है, नॉर्मल कुर्ते के साथ भी पहन सकते हैं। यहाँ पे हम एक कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद अब नीचे के हिस्से की सेटिंग हमने करनी है। तो ये जो है हमारा इस तरह खुलेगा और ये ऊपर का हिस्सा है जो क्रॉच एरिया, ये हमारा इस तरह बनेगा। तो क्रॉच एरिया को हमने इस तरह गोलाई में ही सिल देना है जैसे ये कपड़ा पड़ा है। तो उससे पहले हम उस नीचे वाले हिस्से की सेटिंग कर देते हैं। तो नीचे वाले हिस्से को हमने जैसे था वैसे ही रख लिया है। ये मार्क में इससे गलती से लग गया, इसको नहीं देखना आपने। यहाँ पे हम नीचे से दो इंच छोड़ देंगे। दो इंच हम इसको छोड़ते हुए निशान लगा लेंगे और निशान लगा के इसको हमने कट कर देना है। पूरे दो इंच का निशान मैंने इस तरह गोलाई में लगा दिया है और इसको हम इस तरह कट कर देंगे। और कट करने के बाद इसमें सेटिंग देखिए अब कैसे करनी है। अब हमने दोनों पल्लों को इस तरह आपस में पकड़ लेना है। अब इस कपड़े को हमने इस तरह फोर लेयर में ऐसे इस रख लिया है। अब इसको रख लेंगे इस तरह और अब सेटिंग कैसे करनी है वो देख लीजिए आप। नीचे के हिस्से में जो रेडीमेड में शेप आती है वही वाली शेप हम देंगे। यहाँ पे हम पाँच इंच का एक निशान लगा लेते हैं। तो ये निशान हमने एक पाँच इंच का लगा लिया है और इसको गोलाई देते हुए ऐसे नीचे वाले हिस्से से मिला देंगे, बंद वाली साइड मिला देंगे, खुली वाली साइड से हमने शेप देनी है। और इसको हम इस तरह कॉर्नर ख़त्म करते हुए इस तरह शेप दे देते हैं। कई लोगों की प्रॉब्लम होती है कि tulip pant में नीचे का हिस्सा कैसे फोल्ड करें, तो इसमें आपको दिक्कत ही नहीं आएगी, ये इस तरह गोलाई आ जाएगी। बहुत ही ईजी तरीके से हमने इसको बनाना है, तो हर चीज़ मैं बिल्कुल क्लियर करके बता रही हूँ। तो ये देखिए, जैसे रेडीमेड में पहुँचा होता है वे सेम वैसा सा पहुँचा हमारा ये बन जाएगा। तो ये जो पैंट होती है थोड़ी सी ऊंची पहनी जाती है, लेकिन अगर आप लंबा रखना चाहते हैं तो नॉर्मल लेंथ से थोड़ा लंबा भी रख सकते हैं। तो लीजिए, ये हमारी कटिंग अब हो गई है। अब करते हैं इसकी stitching. अब हम इन पल्लों को इस तरह खोल लेते हैं। खोलने के बाद इसको हमने फोल्ड करना है साइडों से। साइडों से दोनों साइड से हम ये गोलाई वाली साइड से इस तरह बिल्कुल एक एक पॉइंट कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। नॉर्मल हेमिंग जैसे करते हैं, नॉर्मल सिलाई करते हैं, वैसे ही हमने सिलाई लगानी है दोनों कपड़ों के ऊपर। तो लीजिए, सिलाई हमने लगा ली है इधर वाले कपड़े के ऊपर भी, दूसरे वाले कपड़े के ऊपर भी। इसको इस तरह मैंने इसको सीधा रखा है। अब हमने सीधी तरफ से इसको इस तरह रख लेना है। सिलाई हमारी नीचे की तरफ है उल्टी। अब हम दूसरे कपड़े को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। नीचे वाला कपड़ा मैंने सीधा रखा है, इस वाले कपड़े को हम उल्टा रखेंगे, क्योंकि कपड़े में तो सीधा उल्टा नहीं है, लेकिन सिलाई लगाने की वजह से सीधा उल्टा हो गया है। अब हम इसको ऐसे मिला लेंगे और मिला के जो ये क्रॉच एरिया है इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो लीजिए, क्रॉच एरिया हमने इस तरह डबल सिलाई लगा के सिल दिया है। अब हम इसको पकड़ेंगे, नीचे वाले कपड़े को एक ऊपर वाले को इस तरह रख लेंगे। अब ये छोटे वाले हिस्से हमारे ऊपर की तरफ आएंगे और बड़े वाले हिस्से नीचे की तरफ जाएंगे। अब ये हमारा आसन है। अब आसन के हिस्से में एक पिन लगा दीजिए। अब इसको सेटल करना है, इसको कपड़े को हमने रोकना है कि कपड़ा खुले ना, हमारा बिल्कुल सेटल हो जाए। आसन में हमने एक पिन लगा दी है और नीचे से सेटल करते हुए बीच के हिस्से में हम चार इंच का गैप छोड़ते हुए इसको रख लेंगे। इस तरह हमारा ये पांचा आ जाएगा। यहाँ पे सात इंच का हमारा पौंचा रहेगा। बीच के हिस्से में हमने चार इंच का गैप ये छोड़ देना है। आसन के साथ चार इंच का गैप छोड़ते हुए इस कपड़े को ऐसे रखेंगे और अब हमने यहाँ पे पिन लगा देने हैं। इसमें सारे में हम पिन लगा के इसको सेटल कर देंगे ताकि जब भी हम इस पर सिलाई लगाएं और चुन्नट डालें तो ये बिल्कुल भी खुले ना और निकले ना। अब नीचे की तरफ से हमारा पौंचा सात इंच के करीब रहेगा। इस तरह हमने रख लेना है और यहाँ पे सात इंच पे एक निशान लगा लेना है। तो ये सात इंच का हमारा पौंचा हो जाएगा। और जो इस पे लेस लगानी है वो नौ नौ इंच से शुरू करनी है, नाइन इंच से थोड़ी ऊपर से, क्योंकि वो दिखे ना हमारा जोड़ यहाँ पे। तो इस पे लेस हमारी नाइन इंच से शुरू होगी। तो इसके ऊपर मैं वाइट कलर की ही लेस लगा रही हूँ। अगर आपको कोई और पसंद हो, मैचिंग हो आपका, तो आप वो भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने वाइट कलर की लेस ली है और ये थोड़ी पम पम टाइप में है। अब इसको हम इसमें पूरे में लगा देते हैं। इस तरह शुरू करेंगे जहाँ से हमने निशान लगाया है और ऊपर तक घुमा देंगे इस लेस को। तो लीजिए, लेस हमने इस तरह लगा दी है पूरे में। आप देख सकते हैं इसका ये इस तरह इंप्रेशन आ गया है। बहुत ही सुंदर, ये बिल्कुल रेडीमेड लुक दिख रही है इसकी और पोंचा भी इसका बहुत ही फर्स्ट क्लास बना है। अब हम इसमें पिंस लगा लेंगे सिलाई लगाने के लिए। यहाँ पे हमने सात इंच पे निशान लगा के इसको यहाँ तक इसको सिलना है और ऊपर के हिस्से में सिलाई आएगी, नीचे के हिस्से में सिलाई हमने नहीं देनी है।
अब यहाँ पे हमने एक पिन लगा दिया है और ऊपर में भी पहले से पिन लगा देते हैं क्योंकि जब हम सिलाई करेंगे तो ये हिल सकती है, तो ये ना हिले इसके लिए हमने ये पिन इसमें लगा दिए हैं। अब दोनों साइड हमने पिन लगा के इसको रेडी करना है और उसके बाद फिर हमने सिलाई लगानी है। तो देखिए दोनों साइड हमने ये पिन लगा दिए हैं और उसी नाप पे हमने लगाए हैं सात इंच के पौंचे पे और इसको सिलाई लगाकर दिखाते हैं। तो ये देखिए सिलाई हमने इसमें लगा दी है, इस साइड पे सिलाई लग चुकी है दोनों साइड पे और ये अब स्टिच हो चुकी है। पौंचा भी हमारा बहुत ही फर्स्ट क्लास बनकर रेडी हुआ है। अब हमने इसकी बेल्ट लगानी है। तो बेल्ट कितनी लंबी कितनी चौड़ी कट करनी है वो आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे हमने बेल्ट ली है अपने हिप से चार इंच ज़्यादा टोटल में, यहाँ से ये हमारी आधे में दो इंच ज़्यादा ली है हमने, टोटल में चार इंच हमने इसको ज़्यादा ले लेना है और चौड़ाई में बेल्ट हमारी पाँच इंच है। अब ये इस तरह हाफ हो जाएगी और इसके ऊपर आएगी और यहाँ पे ये हमारे चुन्नट इसके अंदर आ जाएंगे। तो लीजिए अब हमने चुन्नट डालने शुरू करने हैं। सबसे पहले बेल्ट बना लेते हैं। बेल्ट बनाने के लिए पहले दोनों साइड से इसको स्टिच कर लेंगे। इनको कपड़ों को बराबर करते हुए ये हमारी बेल्ट पाँच इंच चौड़ी है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इससे चौड़ी बेल्ट आपने बिल्कुल नहीं लगानी है। तो ये यहाँ पे हमने दोनों साइड सिलाई लगा ली है। अब इस तरह इसको हाफ में कर लेंगे और सिलाई से सिलाई मिलाते हुए यहाँ पे कट लगा लेंगे। ये कट हमारे बेल्ट में चुन्नट डालने में हेल्प करेंगे। अब हमने इसको salwar के अंदर जोड़ना है, लेकिन salwar में पहले हम प्लेट्स डालेंगे। तो ये पीछे का हिस्सा है, पीछे के हिस्से में तीन प्लेट एक साइड, तीन प्लेट एक साइड, हम छः प्लेट टोटल डाल देते हैं। छः से सात प्लेट, जैसे चार चार भी डाल सकते हो आप, दो दो भी डाल सकते हो, वो आपकी पसंद रहेगी। तो ऐसे यहाँ पे मैंने तीन तीन प्लेट दोनों साइड डाले हैं। तो लीजिए ये पीछे के प्लेट डल गए हैं। अब फ्रंट के हिस्से में हमने जहाँ जिस साइड लेस है वो हमारा फ्रंट का हिस्सा है। अब यहाँ से प्लेट डालने शुरू करें हैं। जैसे नॉर्मल हम आधे आधे इंच के प्लेट डालते हैं वैसे ही प्लेट डालेंगे और जो ये लेस वाले हिस्से को हम ऊपर की तरफ ऐसे सीधा रखेंगे, इसको पलटी नहीं होने देना है हमने प्लेट में। इस तरह हम इसके अंदर सिलाई लगा देंगे चुन्नट डालते हुए और ये पिन्स को हम बीच में हटा रहे हैं। और ये जो प्लेट्स हैं हमारी उतने हिस्से में डलनी है जितने हिस्से में बेल्ट का हमारा हाफ आया है, और उससे ज़्यादा में हमने प्लेट्स ये नहीं डालनी है। अगर आप ज़्यादा डालोगे तो आपके जो घेर है वो बाहर की तरफ जाएगा। तो दोनों हिस्सों में हमने प्लेट्स ऐसे ही डाल दी हैं। अब हम बेल्ट लगाने का तरीका बताते हैं। इस तरह हमने फ्रंट वाले हिस्से से ऐसे इसको सिलाई वाले हिस्से को बेल्ट को इसके ऊपर रखना है और इसको हमने सिलना शुरू करना है। तो देखिए सिलना मैंने शुरू कर दिया है। अब जैसे जैसे ये प्लेट्स हैं उसके ऊपर हम सिलाई लगाते जा रहे हैं और यहाँ पे आपने अब चेक करना है कि जो हमारी बेल्ट है वो कम ज़्यादा तो नहीं है। तो पीछे के हिस्से में इसको इस तरह मिला लेंगे, लास्ट वाले हिस्से में इस तरह मिलाकर हम ऐसे चेक करेंगे। तो देखिए अभी मेरा कपड़ा बढ़ रहा है salwar वाला, तो इसमें दो से तीन प्लेट मैं और डाल दूँगी। इस तरह मैं छोटे छोटे तीन प्लेट डाल देती हूँ तो इसमें ये कवर पूरा हो जाएगा, जैसे ये सही आ जाएगा।
अब हमने इसको पीछे के हिस्से में मिला लेना है, ये बिल्कुल कंप्लीट है और इसको अब हम सिल देते हैं। ऐसे ही हमने फ्रंट वाले दूसरे हिस्से में करना है। यहाँ पे सिलाई को हम रोक देते हैं जब बैक में आ जाएंगे, सिलाई से सिलाई हमारी मिल जानी चाहिए। और दूसरे हिस्से में भी सेम वैसे ही हमने सिलाई लगानी है, जैसे हमने इधर हमने चुन्नट सेट करते हुए लगाई है। तो लीजिए ये सिलाई हमारी लग गई है और आप देख सकते हैं प्लेट्स हमारे इस तरह दिख रहे हैं। और अब हमने क्या करना है, इसमें इलास्टिक डालनी है। यहाँ पे जितनी आपकी टोटल हिप है उसमें से 10 इंच कम ले लीजिए। जैसे मेरी हिप यहाँ पे 40 है तो हमने 30 इंच की ये टोटल इलास्टिक ली है और इसको अब इसके अंदर डालेंगे। तो मैंने इसमें जॉइंट लगा लिया है। अब हम ऐसे कपड़े को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर ओवरलैप करेंगे और सिलाई लगाएंगे। अब जो सिलाई लगानी है वो हमने ओनली कपड़े के ऊपर लगानी है, इलास्टिक के ऊपर ये सिलाई बिल्कुल भी नहीं लगेगी। अगर आप इलास्टिक के ऊपर लगा दोगे तो इसमें खिंचाव बिल्कुल नहीं आएगा। तो इस तरह फोल्ड करते हुए हम नेफे को पूरे को सिल लेते हैं इलास्टिक सेट करते हुए। तो लीजिए ये हमारी इलास्टिक इसमें डल गई है, इसको इस तरह खींच लेते हैं। खींचने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे और लीजिए ये हमारी tulip Pant बनकर तैयार हो गई है। ये जो पैंट है देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है और बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल बनी है, जैसे हम रेडीमेड खरीदते हैं, लेकिन इसकी फिटिंग आपकी बहुत अच्छी आएगी। तो लुक देखिए कितना ज़बरदस्त इसका आया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। और थैंक यू अरफा जी, आपकी वजह से हमारा ये वीडियो कंप्लीट हुआ है। तो लीजिए हम इसको पहनकर भी दिखा देते हैं। ये थोड़ी सी मैंने एंकल लेंथ बनाई है, मैंने पहले ही बोला था आपको, अगर आप लंबी बनाना चाहते हैं तो 1 से 2 इंच लंबा कपड़े को रख सकते हैं जैसे लेंथ में। तो मैंने इस तरह की बनाई है। ये वीडियो बहुत ही दिनों से मैं ट्राई कर रही थी बनाने के लिए, लेकिन अभी मैंने बनाया है। तो आप अपने रिव्यू ज़रूर दीजिएगा कि ये वीडियो आपको लगा कैसा है। और जो लोग नए आए हैं हमारे चैनल पे, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जो वीडियो मैं डालूँ सबसे पहले आपके पास इसका नोटिफिकेशन आए। Thank you for watching.